इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। एविल 25 टैबलेट को भोजन के साथ लिया जाना चाहिए, लेकिन अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे रोजाना एक ही समय पर लें। डोज और कितनी बार आपको इसकी ज़रूरत है यह इस बात पर निर्भर करते हैं कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर यह तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने के लिए कितनी आवश्यकता है। आपको जब तक इस दवा को लेने के दिशानिर्देश मिले हों, तब तक इस दवा को लें। डॉट। अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो याद आते ही अगली खुराक लें। हालाँकि, आपको कभी भी डबल डोज नहीं लेना चाहिए। नींद आना इस दवा का सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट है। ड्राइविंग या ध्यान देने वाली गतिविधि से बचें। अगर आप इनसे परेशान हैं या स्थिति गंभीर होती जा रही है तो अपने डॉक्टर को बताएँ। उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। डॉट। कुछ मामलों में, इसके कारण मुँह सूख सकता है, इसलिए अधिक पानी पीना चाहिए, हमेशा शुगर कैंडी खाना चाहिए या मुँह को साफ़ रखना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको ग्लोकोमा या अस्थमा की समस्या या हाई ब्लड प्रेशर हो तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएँ। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर को बताएँ। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। आमतौर पर इस दवा से इलाज के दौरान शराब पीने से बचने की सलाह दी जाती है। एविल टैबलेट के मुख्य इस्तेमाल Avil tablet uses in Hindi allergic condition का इलाज। एविल टैबलेट के लाभ एलर्जिक कंडीशन का इलाज। एविल 25 टैबलेट नाक रुकने या बहने, छींक आने, आँखों में खुजली चलने तथा आँखों में पानी आने जैसे लक्षणों से राहत प्रदान करता है। इससे आपके लिए रोजमर्रा की गतिविधियाँ पूरी करना आसान हो जाएगा। यह कीटों के काटने के बाद होने वाली एलर्जिक रिएक्शन और हाइव्स और एक्जिमा के लक्षणों जैसे कि चकत्ते, सूजन, खुजली और जलन से राहत भी दे सकता है। इससे आपकी त्वचा दिखने में बेहतर लगेगी और इसके साथ ही आपके मूड और आत्मविश्वास में भी सुधार होगा। इसके गंभीर साइड इफेक्ट कभी कभार ही होते हैं और आपको इसे लेने की जरूरत लक्षण दिखने वाले दिनों में ही पड़ सकती है। अगर आप इसे लक्षणों की रोकथाम के लिए ले रहे हैं तो इसका अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए आपको इसका नियमित इस्तेमाल करना चाहिए। एविल टैबलेट के साइड इफेक्ट। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। एविल के सामान्य साइड इफेक्ट नींद आना, मुंह में सूखापन। इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे साबुत निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। एविल 25 टैबलेट को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। देखने के लिए धन्यवाद।